जरा मालूम होना चाहिए कि तुम किसके सामने बैठे हो।
mahavir shah बॉलीवुड का वो खलनायक जिसने निगेटिव रोल्स में अपनी एक अलग पहचान बनाई। उनके चेहरे की कुटिल मुस्कान, आंखों की चालाकी और आवाज में एक ऐसी खलनायकी थी जो पर्दे पर आते ही दर्शकों को बांध लेती थी। mahavir shah ने फिल्मों में जितने भी किरदार निभाए, उनमें हर एक किरदार ने दर्शकों के दिलों पर गहरी छाप छोड़ी। mahavir shah का अभिनय ऐसा था कि जब भी वह स्क्रीन पर आते, दर्शक उनके किरदार से नफरत भी करते थे और उसे पसंद भी। उन्होंने खलनायकी के हर रंग को अपने अभिनय से जिया, चाहे वह अमीर बिजनेसमैन का घमंड हो, माफिया डॉन की क्रूरता या फिर समाज के कमजोर तबकों पर अत्याचार करने वाले भ्रष्ट इंसान की चालबाजी। mahavir shah ने हर किरदार को इतने बारीकी से निभाया कि वह असल लगने लगता था। दोस्तों, पहले जानते हैं कैसे हुई थी mahavir shah की मौत। यह घटना 31 अगस्त 2000 की है, जब भारतीय फिल्म जगत के जाने-माने अभिनेता mahavir shah एक दुखद दुर्घटना का शिकार हुए थे। यह हादसा अमेरिका के शिकागो शहर के मुख्य हाईवे पर हुआ था। उस दिन दो कारें बहुत तेज रफ्तार में एक दूसरे से टकरा गईं। इनमें से एक कार में एक भारतीय परिवार सवार था, जिसमें पति पत्नी और उनके दो बच्चे, एक बेटा और एक बेटी शामिल थे। हादसा बहुत भयानक था और कार बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई थी, लेकिन गनीमत यह रही कि उस भारतीय परिवार की जान बच गई। हादसे के बाद कार में सवार एक व्यक्ति किसी तरह बाहर निकला, लेकिन तभी पीछे से आ रही एक और तेज रफ्तार कार ने उसे टक्कर मार दी। यह टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि उस व्यक्ति की हालत बेहद गंभीर हो गई और उसे तत्काल अस्पताल ले जाने के लिए हेलीकॉप्टर बुलाना पड़ा। दुर्भाग्य से अस्पताल पहुंचने से पहले ही उस व्यक्ति की मौत हो गई। वह व्यक्ति और कोई नहीं बल्कि भारतीय सिनेमा के मशहूर अभिनेता mahavir shah थे। वह अपने परिवार और कुछ अन्य साथी कलाकारों के साथ अमेरिका के दो महीने के दौरे पर गए थे। शिकागो के मेन हाईवे पर हुए इस हादसे में उनकी असामयिक मृत्यु ने उनके प्रशंसकों और फिल्म जगत को गहरे शोक में डाल दिया। इनके करियर की शुरुआत हुई थी साल 1977 में आई फिल्म अब क्या होगा से। इस फिल्म में ये ड्राइवर के एक छोटे से किरदार में नजर आए थे। फिल्मों में आने से पहले ही ये थिएटर की दुनिया में एक्टिव हो चुके थे और गुजराती थिएटर में इनकी अच्छी पहचान भी बन चुकी थी। जन्मदाता, खेल, सखाराम बिंदर, साथी जैसे गुजराती नाटकों में इनके काम को बेहद पसंद किया गया था। हुज तारो ईश्वर नाम के एक गुजराती नाटक का तो इन्होंने खुद निर्देशन भी किया था। अपने फिल्मी करियर में इन्होंने 80 से भी ज्यादा फिल्मों में काम किया और खास बात यह है कि ये फिल्मों में ज्यादातर पुलिस वाले के किरदार में ही दिखाई दिए। किसी फिल्म में ये डीसीपी बने तो किसी में इंस्पेक्टर। कुछ फिल्मों में ये हवलदार भी बने, लेकिन इनका निभाया पुलिस वाले का हर किरदार एक ऐसा किरदार होता था जो करप्ट और विलेन से मिला हुआ होता था।
पुलिस वाले के किरदार के बाद इन्होंने सबसे ज्यादा वकील का रोल किया। गोविंदा की सुपरहिट कॉमेडी क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता में इनका निभाया पब्लिक प्रोसिक्यूटर का किरदार हमेशा याद किया जाएगा। फिल्म यस बॉस में ये शाहरुख खान और आदित्य पांचोली के साथ नजर आए। उस फिल्म में ये आदित्य पांचोली के वफादार सेक्रेटरी बने थे। ये एक बेहद उम्दा एक्टर थे और जिस फिल्म में भी इन्हें काम करने का मौका मिला उसमें इन्होंने अपने रोल के साथ पूरा इंसाफ किया। फिर चाहे इनका रोल कितना भी छोटा रहा हो या फिर कितना भी बड़ा रहा हो। ये कहने में कुछ भी गलत नहीं है कि बॉलीवुड ने mahavir shah की प्रतिभा के साथ कभी भी पूरा न्याय नहीं किया। इनको अधिकतर छोटे-मोटे रोल ही दिए गए। अगर इन्हें अच्छे और मजबूत रोल दिए जाते तो शायद मेन विलेन के रोल में ये भी उस जमात में अपना नाम शुमार करा लेते जिसमें अमरीश पुरी, प्राण, अमजद खान और डैनी जैसे नाम दर्ज हैं। बात अगर इनकी प्रमुख फिल्मों की करें तो इनके करियर की पहली सबसे बड़ी फिल्म थी 1981 में रिलीज हुई रिचर्ड एटनबोरो की फिल्म गांधी। हालांकि उस फिल्म में ये हवलदार के एक छोटे से रोल में नजर आए थे जो कि महज एक सीन के लिए ही था। इसके अलावा इन्होंने अंकुश, आखिरी अदालत, दयावान, तेजाब, थानेदार, 100 डेज, नरसिम्हा, बेनाम बादशाह, शोला और शबनम, हम शक्ल, आंखें, फूल और अंगार, आग गले लग जा, राजा बाबू, कुली नंबर 1, सपूत, जुड़वा, सलाखें, बड़े मियाँ छोटे मियाँ, मेहंदी, Kachche Dhaage, बादशाह और 23 मार्च 1931 शहीद में काम किया था। फिल्मों के अलावा इन्होंने छोटे पर्दे पर भी काम किया और छोटे पर्दे पर इनका सबसे शानदार काम रहा जी टीवी पर प्रसारित होने वाला रामसे ब्रदर्स का जी हॉरर शो, जिसके 4 सीजन्स में इन्होंने काम किया था। जी हॉरर शो में इनका पहला सीजन था 1994 में टेलीकास्ट हुआ धुंध, जिसके कुल 6 एपिसोड्स थे। धुंध में ये लाला बांकेलाल के किरदार में नजर आए थे। जी हॉरर शो में इनका दूसरा सीजन था 1995 में आया गुड़िया, जिसके कुल 7 एपिसोड थे। तीसरा सीजन था कब्रस्तान, जिसके 6 एपिसोड थे और इसमें भी इनके काम को काफी पसंद किया गया था। वहीं चौथे सीजन का नाम था वापसी और इस सीजन का केवल एक ही एपिसोड था। इस एपिसोड में भी mahavir shah ने अपने टैलेंट को बड़े ही शानदार तरीके से पेश किया था। बात अगर इनकी निजी जिंदगी के बारे में करें तो इनका जन्म 5 अप्रैल 1960 को मुंबई में बसी एक गुजराती फैमिली में हुआ था। इनकी पत्नी का नाम है चेतना। इनके बारे में इससे ज्यादा जानकारी इंटरनेट पर मौजूद नहीं है। जिस वक्त अमेरिका में इनका एक्सीडेंट हुआ था तो इनके साथ इनकी सहयोगी एक्ट्रेस सरिता जोशी और कुछ दूसरे कलाकार भी साथ थे। ये सभी गुजराती नाटक साथी को अमेरिका में परफॉर्म करने गए थे। ये लोग मेन हाईवे से होते हुए डेट्रॉइट शहर से शिकागो की तरफ जा रहे थे जब इनकी कार में एक तेज रफ्तार कार ने पीछे से टक्कर मारी थी। mahavir shah किसी तरह अपनी दुर्घटनाग्रस्त कार से बाहर निकलकर अपनी गाड़ी का मुआयना कर रहे थे कि तभी पीछे से आ रही एक दूसरी तेज रफ्तार कार ने इन्हें बेहद तेज टक्कर मार दी।
उस हादसे में अभिनेत्री सरिता जोशी भी घायल हो गई थी। महज 40 साल की उम्र में ही एक बेहद टैलेंटेड कलाकार को हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को खोना पड़ा। इनकी मौत को लेकर कहा यह भी जाता है कि जब ये अपनी कार से हाईवे से गुजर रहे थे तो एक एक्सीडेंट हो गया और उसी एक्सीडेंट के शिकार लोगों की मदद के लिए ये अपनी कार से उतरे थे, जब पीछे से आ रही कार ने इन्हें टक्कर मारकर बुरी तरह घायल कर दिया। mahavir shah की मृत्यु को करीब 25 साल हो गए हैं और यह दुखद है कि शायद आज उन्हें बॉलीवुड में कम ही लोग याद करते होंगे। समय के साथ कई प्रतिभाशाली कलाकार जिनका योगदान फिल्मों में महत्वपूर्ण रहा है, कहीं न कहीं भुला दिए जाते हैं। mahavir shah ने अपने करियर में कई यादगार भूमिकाएं निभाईं और दर्शकों का मनोरंजन किया। हालांकि बॉलीवुड की चकाचौंध और तेज रफ्तार दुनिया में पुराने सितारों को अक्सर समय के साथ भुला दिया जाता है, लेकिन यह उन कलाकारों के प्रशंसकों और सिनेमा प्रेमियों की जिम्मेदारी होती है कि वे उन चेहरों और उनकी कला को याद रखें जिन्होंने हमें अपने अभिनय से प्रभावित किया। mahavir shah जैसे अभिनेता का योगदान भले ही फिल्म इंडस्ट्री की मुख्य धारा में भुला दिया गया हो, लेकिन उनके प्रशंसक और सच्चे सिने प्रेमी उन्हें हमेशा अपने दिलों में जिंदा रखेंगे। ऐसे कलाकारों की कहानियों और उनके काम को साझा करना, याद रखना और दूसरों तक पहुंचाना एक तरह से उन्हें श्रद्धांजलि देने जैसा है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल Star Manohar Rathor को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। तब तक के लिए जय हिंद।